श्री शिवाय नमस्तुभ्यम all of you. Welcome our YouTube channel kr sahu class। तो गाइस आज का यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज इस वीडियो में आप लोग को एम ए English प्राइवेट और सेमेस्टर दोनों के लिए एक इम्पॉर्टेंट चैप्टर है godan, जिसको लिखा है premchand जी ने। तो इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर बताने वाले हूँ, तो आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और आप लोग को पसंद आएगा वीडियो तो बिल्कुल लाइक शेयर करिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। godan by premchand, तो इसका जितना भी इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है ना उसको इस वीडियो में बता रही हूँ, आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि ज़्यादातर एम ए English जो लिटरेचर या चाहे प्राइवेट हो सेमेस्टर उसमें कैरेक्टर को ही ज़्यादा पूछता है। ठीक है, अगर आप जो मेन कैरेक्टर उसको तैयारी कर लेते हैं तो बाकी कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप उसी को लिखेंगे ना बना करके, तब भी आपको अच्छा नंबर स्कोर होगा। ठीक है ना, पहला हमारा क्वेश्चन है sketch the character of Hori the hero of the present novel godan written by premchand। तो यहाँ पर दो क्वेश्चन है, दोनों का ही एक ही आंसर है। चलिए देखते हैं इसके आंसर को। इसका स्टार्टिंग है, स्टार्टिंग पॉइंट है वीक हीरो। इसमें इंट्रोडक्शन नहीं दिया हुआ है लेकिन आपको इंट्रोडक्शन भी बना करके पहले में लिखना है, इसको याद रखिएगा। ठीक है ना, बेशक आप इसमें ना आधे को इंट्रोडक्शन बना दीजिए आधा को अ वीक हीरो के रूप में भी कर लेंगे, तब भी आपको अच्छा नंबर स्कोर होगा। चलिए देखते हैं फिर अगला पॉइंट को। अगला पॉइंट है his ambition to get a cow for the family, जिसका एक्सप्लेन इस प्रकार से है। फिर अगला पॉइंट है होरिस लव फॉर हीरा, जिसका एक्सप्लेन इस प्रकार से है। फिर अगला देखिए हिज ग्रेटनेस, जिसका एक्सप्लेन इस प्रकार से है। और इस क्वेश्चन का अंतिम पॉइंट है कंक्लूजन, जिसका एक्सप्लेन इस प्रकार से है। देखिए आप कोई भी क्वेश्चन आंसर करते हैं सबसे पहले इंट्रोडक्शन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है और लास्ट में कंक्लूजन, ये दोनों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इसी के थ्रू आपको ज़्यादा अच्छा नंबर मिल सकता है। चलिए अब देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन को, sketch the character of Dhaniya the wife of Hori. ठीक है ना, इसमें दो और क्वेश्चन और दिया हुआ है और मतलब तीन क्वेश्चन हो गए टोटल ना, सबका आंसर एक ही है। पहला इसके स्टार्टिंग है इंट्रोडक्शन से और उसके बाद अगला देखिए यहाँ पर इसका एक्सप्लेन इस प्रकार से। फिर अगला जो पॉइंट है हमारा हर, हर आउटस्पोकन नेचर के बारे में दिया हुआ है, जिसका एक्सप्लेन इस प्रकार से है। ठीक ना, उसके बाद अगला पॉइंट है हम लोगों का हर वंडरफुल कवरेज, जिसका एक्सप्लेन इस प्रकार से है।
फिर अगला है ना, अगला जो पॉइंट है धनिया के बारे में है, जो एक अफेक्शनेट वुमेन है, ठीक ना, जिसका एक्सप्लेन इस प्रकार से है। फिर अगला पॉइंट है हर सपोर्ट फॉर जस्टिस, जिसका एक्सप्लेन इस प्रकार से है। उसके बाद अगला हमारा पॉइंट है हर क्वालिटी ऑफ काइंडनेस, जिसका एक्सप्लेन इस प्रकार से है। अब देखते हैं question number three. Question number three में किसका कैरेक्टर दिया हुआ है, तो sketch the character of the Rai Saheb. इसमें और आपके पास तीन क्वेश्चन है और तीनों का आंसर एक ही है, ठीक है ना। देखिए फिर इसका स्टार्टिंग कहाँ से हुआ है, इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन का एक्सप्लेन इस प्रकार से दिया हुआ है। और उसके बाद अगला पॉइंट है his sympathy for the farmers, ठीक ना, जिसका एक्सप्लेन इस प्रकार से है। उसके बाद अगला पॉइंट है द राय साहेब एज अ सोशलिस्ट, ठीक है, जिसका एक्सप्लेन इस प्रकार से है। उसके बाद इस क्वेश्चन का अंतिम पॉइंट है the Rai Saheb had restraint against the old system, ठीक ना। तो गाइस आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आप लोगों को कैसे लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हाँ, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। और आपको इसमें से और भी क्वेश्चन चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स पर कमेंट भी कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।